हेलो एंड नमस्कार। कोरोना काल में vaccine लगवाना ठीक उसी तरीके से है जैसे रामायण काल में लक्ष्मण को संजीवनी देना, क्योंकि इस बात में कोई दोहराई नहीं है कि जिस शख्स ने, जिस किसी व्यक्ति ने vaccine के दोनों डोज लगा रखे हैं उस पर कोरोना का जो प्रभाव है वो अन्य कैंडिडेट्स के मुकाबले, अन्य लोगों के मुकाबले बहुत कम है। लेकिन सवाल हमारे सामने ये है कि vaccine लगवाने के लिए रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है वो किस तरीके से निष्पादित की जाएगी। तो आइए जानते हैं। अगले पांच मिनट के अंदर मैं आपको सारी वो ए टू जेड बातें बताने वाला हूं जो एक आम नागरिक को जानना जरूरी है covid vaccine लगवाने के लिए। सबसे पहली बात तो ये है कि इस vaccine का रजिस्ट्रेशन कहां से करवाएं। पहले 45 उम्र से ज़्यादा लोगों के लिए ही vaccine को अलाउ किया गया था, लेकिन हाल ही के अंदर के अंदर सरकार की जो गाइडलाइन है उसके अनुसार 18 साल से ऊपर के हर व्यक्ति vaccine लगाने के लिए योग्य है और vaccination का जो काम है देश भर में 28 अप्रैल, 28 अप्रैल से जो है शुरू होने वाला है। अब vaccine लगाने से पहले आपको खुद का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। सवाल यह है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कहां जाकर करवाना है, तो कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। आपको इंटरनेट पर ये वेबसाइट है W W dot CoWIN dot G O V dot in, इस वेबसाइट को सिंपली टाइप करना, ये पोर्टल जो है आपके सामने खुलेगा। इस पोर्टल में जाकर यहां पर आपके पास में ऑप्शन आएगा रजिस्टर एंड साइन इन, तो वहां पर आप vaccination में जाकर जैसे ही रजिस्टर करेंगे आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, फिर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी भरने के बाद फिर आपसे डिटेल मांगी जाएगी। डिटेल के अंदर आपको अपना एक आईडी प्रूफ, आधार कार्ड वगैरह जो भी है वो फिल करना है, उसका डिटेल देते ही फिर आपके सामने जो है वेरिफिकेशन होगा। और अगर आपकी एज, ये लिंक ध्यान रखना 28 अप्रैल से ही एक्टिवेट होगा, उससे पहले अगर आप ट्राई कर रहे हैं तो फिर अनएलिजिबिलिटी के अंदर आपको वो डिस्क्लेम करेगा, दिखाएगा। तो यहां पर उस लिंक को भरने के बाद सक्सेसफुली आपके सामने अलग-अलग विंडो आती रहेगी, जिसमें से आपके सामने vaccination सेंटर कौन सा चूज करना है उसके लिए, vaccine किस तरीके की चूज करनी जो उसमें अवेलेबल होगी उसके बारे में, और जैसे ही वो फॉर्म आप कंप्लीटली फिल कर दोगे उसके बाद में आपका जो अपॉइंटमेंट है vaccine लगवाने के लिए वो शेड्यूल हो जाएगा। वापस दोहरा देता हूं, कुछ नहीं करना है, इस वेबसाइट पर जाना है CoWIN dot G O V dot in पर, वहां पर जाके खुद को रजिस्टर करना है, खुद के नंबर से, आधार नंबर वगैरह या जो भी आपका आईडी प्रूफ है उसकी डिटेल भर के। अब यहां पर आप जान लीजिए, जैसे ही आपका शेड्यूल अपॉइंटमेंट होगा बकायदा आपके पास एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा, एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप जो होगी वो आप इस वेबसाइट से या फिर डाउनलोड कर पाएंगे। किस तरीके से, एक और विकल्प भी है इसके अंदर वेबसाइट के अलावा, अगर आप स्मार्टफोन चलाते हैं तो आरोग्य सेतु ऐप, आरोग्य सेतु ऐप आप डाउनलोड कर लीजिए। उस ऐप के अंदर भी आपको क्या मिलेगा, इसी तरीके से आरोग्य सेतु ऐप कुछ इस तरीके से दिखेगा उसके स्क्रीन। यहां पर जो इसका होम स्क्रीन है वहीं पर आपको तीसरा ऑप्शन मिल जाएगा vaccination का। इस vaccination के ऑप्शन को क्लिक करते ही इसमें वही डिटेल आपको फिल करनी है जो डिटेल आपने कहां पर उस वेबसाइट के अंदर फिल की थी। नाम पूछा जाएगा आपसे, आपका जो अन्य डिटेल्स हैं। अब यहां पर जान लीजिए अन्य डिटेल्स के अंदर अन्य मेंबर्स की डिटेल भी शामिल है।
आरोग्य सेतु ऐप हो या फिर कोविन पोर्टल हो, दोनों ही तरीके आपके पास उपलब्ध है रजिस्ट्रेशन करवाने के। लेकिन जो आठ मुख्य बातें हैं जो हमें जानना बहुत जरूरी है वो कौन-कौन सी है। पहली बात, पोर्टल, जैसा मैंने आपको बताया, एक आपके पास कोविन पोर्टल है और दूसरा आपके पास में जो आरोग्य सेतु ऐप है उससे आप करा सकते हो। अधिकतम चार सदस्य एक मोबाइल नंबर से, सिंगल मोबाइल नंबर से आप क्या कर सकते हो, अपने परिवार के चार सदस्यों का एक साथ रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। इसको बोला जाता है कंबाइंड अपॉइंटमेंट। कंबाइंड अपॉइंटमेंट मतलब चार सदस्यों के अपॉइंटमेंट को आपने कंबाइन यहां पर कर लिया। लेकिन ध्यान रखना, गलती से भी आप 45 से उम्र के अधिक के सदस्य को और 45 से कम उम्र के सदस्यों का कंबाइंड अपॉइंटमेंट मत करना, क्योंकि वहां पर फिर आपका जो अपॉइंटमेंट है वो सरकारी अस्पताल में नहीं होगा, फिर वहां पर प्राइवेट अस्पताल के अंदर ही होगा। यानी कि 45 से कम उम्र के ही चारों सदस्य हो तो ज्यादा बेहतर है। 45 से अधिक उम्र का सदस्य है तो उसका आप अपॉइंटमेंट अलग से करवा दीजिए। देखिए, जैसे ही आप उसको करोगे आपके पास एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप आ जाएगी, कंफर्मेशन आ जाएगा, जिसमें बाकायदा डेट लिखी रहेगी, vaccination सेंटर का जिक्र होगा कि कहां पर जाना है आपको, किस तारीख को जाना है, किस समय पर जाकर vaccine जो है लगवानी है। उसके बाद अगर मान लीजिए आप उस तारीख को नहीं जा पाए तो आप अपने अपॉइंटमेंट को रीशेड्यूल भी कर सकते हो, आप उसको पुनर्निर्धारित भी कर सकते हो। वापस जाके क्या करना है, आपको यही फॉर्म भरना है और आपको एक नई डेट जो है मिल जाएगी। लेकिन मैं आपसे निवेदन करूंगा कि इस केस के अंदर आप रीशेड्यूल मत करें, आप बाकायदा जो तारीख शेड्यूल करते हैं वहां पर जाकर अपना vaccine जरूर लगवाएं। और साथ ही साथ में अगर बात की जाए शुल्क की, तो किसी भी तरह का कोई भी रजिस्ट्रेशन शुल्क नहीं है, रजिस्ट्रेशन करवाने का कोई शुल्क नहीं है। और अगर आपकी उम्र 45 से ज़्यादा है, 45 से ज़्यादा है तो उस केस में सरकारी अस्पतालों में तो पूर्णतया निःशुल्क है ही, प्राइवेट अस्पताल भी दो सौ पचास रुपये, टू फिफ्टी रुपीज़ का चार्ज आपसे क्या कर सकते हैं, वसूल सकते हैं। अब यहां पर जिनकी उम्र 45 से कम है उनके केस में जो है यहां पर प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर देखो 45 प्लस तो निःशुल्क हो गया, प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर क्या रेट होगी ये अलग-अलग राज्यों की सरकारें अपने हिसाब से क्या करेगी, तय करेगी। तो यहां पर हो सकता है कि प्राइवेट हॉस्पिटल की रेट्स हैं वो जरूरत से ज़्यादा हो, और ये भी हो सकता है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स इस बात का अनड्यू बेनिफिट भी उठाएं और यही vaccine आपको 2000, 3000, 4000 के अंदर भी वहां पर प्राइवेट हॉस्पिटल में मिले। तो अब इसके अलावा कौन-कौन से दस्तावेज हैं जिसके माध्यम से आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हो, इनमें से कोई भी दस्तावेज अगर आपके पास है, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर कार्ड है, पोस्ट पासपोर्ट है या एनपीआर कार्ड है, इनमें से कोई भी, एनपीआर मतलब नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर का जो कार्ड बना हुआ है, इनमें से कोई भी अगर रजिस्टर आपके पास है तो आप उससे क्या करा सकते हो, रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। साथ ही साथ में जिस तारीख का आपका अपॉइंटमेंट है आपको बकायदा अपना आईडी प्रूफ साथ में लेके जाना है। आईडी प्रूफ साथ में लेकर नहीं गए तो आपको vaccination कराने से मना किया जा सकता है, इस बात का विशेष ख्याल रहे। निरस्तीकरण, आप जब चाहें अपनी अपॉइंटमेंट निरस्त भी करवा सकते हैं। पात्रता कुछ नहीं है, आप भारत के नागरिक हैं, यही आपके लिए पात्रता है, और उम्र जो है आपकी 18 साल से ऊपर होनी चाहिए, तो आप vaccine जो है क्या करा सकते हैं, लगवा सकते हैं।
एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, जब vaccine लगवाई जाती है तो vaccination सेंटर का चयन आप विशेष रूप से करें। Vaccination सेंटर जब आप सिस्टम पे अपना रजिस्ट्रेशन करवा रहे होंगे उस समय बाकायदा एक लिस्ट आपके सामने आएगी। जैसे ही आप अपना पिन कोड डालेंगे या जिले वाइज या अपने शहर वाइज डिटेल डालेंगे तो आपके साथ पास में नज़दीक के जो भी vaccination सेंटर है उनकी लिस्ट आएगी। उनका चयन बहुत विशेष रूप से कीजिएगा, उसमें किसी तरह की कोई गलती नहीं हो, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको दुविधा कम होगी। अगर आपने गलती से ही, क्योंकि ऑनलाइन पोर्टल है, ऑनलाइन पोर्टल मतलब यहां से बैठे बैठे आप जयपुर वगैरह से भी क्या करा सकते हो, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। इसलिए आपको यहां पर थोड़ा सा सचेत रहकर क्या करना है, रजिस्ट्रेशन है जो करवाना है। Vaccination सेंटर चयन करने के बाद आप वहां पर जाएंगे, vaccine लगवाएंगे और vaccine लगवाने के बाद बाकायदा आपको एक सर्टिफिकेट इश्यू किया जाएगा। ये सर्टिफिकेट जैसे प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनको भी डायरेक्शन दिया गया है और इस सर्टिफिकेट के लिए प्राइवेट हॉस्पिटल आपसे कोई अलग से शुल्क नहीं चार्ज कर सकते। ध्यान से सुन लीजिए, इस सर्टिफिकेट के लिए प्राइवेट हॉस्पिटल आपसे कोई अलग से शुल्क चार्ज नहीं कर सकते। जो फीस प्रेस्क्राइब की जाएगी उसके अंदर इस सर्टिफिकेट का अमाउंट भी क्या होगा, शामिल होगा। इस सर्टिफिकेट में बाकायदा लिखा जाएगा कि आपने किस तरह की vaccine लगाई है। Vaccine कोविड की अलग अलग हो सकती है, चाहे वो आपके कोवैक्सीन हो चाहे कोविशील्ड हो, तो अलग अलग तरह की vaccine आ रखी है। तो जिस vaccine का आप चयन करेंगे, यहां पर भी आपको विशेष बात ध्यान रखनी है, रजिस्ट्रेशन करवाते समय टाइप ऑफ vaccine, किस तरह का vaccine है उसको विशेष रूप से ध्यान में रखना, क्योंकि जो vaccine आप पहली डोज में लगाओगे वही vaccine आपको सेकंड डोज में भी लगवानी है। ऐसा नहीं कर सकते कि आप पहले कोविशील्ड वाली vaccine लगा रहे हो और सेकंड वाली डोज जब होगी उसमें आप कोवैक्सीन वाला दूसरा टाइप का vaccine लगा लो, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और इसीलिए आपके इस सर्टिफिकेट पर vaccine कौन सी लगाई गई है उसकी डिटेल भी मेंशन की जाएगी और ये सर्टिफिकेट आने वाले टाइम में ज़रूरी भी हो सकता है। आप कहीं पर भी जाएंगे तो आपसे वो डॉक्यूमेंट के रूप में मांगा भी जा सकता है, इसलिए बहुत अहम दस्तावेज होगा आपका vaccine से संबंधित ये सर्टिफिकेट। जब आपने पहली डोज कंप्लीट कर ली, वापस आप वापस घर पे आ जाइए। फिर आपको इंतजार करना है कितना, चार से आठ सप्ताह का। ध्यान से समझिएगा मेरी बात को, चार से आठ सप्ताह। आइडियोलॉजिकल आदर्श तो यह है कि आप कम से कम छह हफ्ते का समय मेंटेन करके चलें, लेकिन कम से कम चार सप्ताह का समय तो आपको रुकना ही रुकना है अपनी दूसरी डोज के अपॉइंटमेंट के लिए। दूसरी डोज का अपॉइंटमेंट करने के लिए आपके सामने क्या-क्या दिक्कत आ सकती है, आइए जानते हैं उस बारे में। सेकंड डोज जब आप प्रेफर करोगे वहां पर, तो सेकंड डोज के संबंध में जो मुख्य बात रहेगी वो ये रहेगी, पहला तो ये कि जो vaccine लगाई है उसी के संबंध में आपको दूसरी डोज लगानी है। अच्छा, मान लीजिए आप पहले जब पहली डोज लगाई थी जब राजस्थान में थे, तो क्या मैं दूसरी डोज गुजरात जाकर लगवा सकता हूं क्या? हाँ, आप ऐसा कर सकते हो, सिर्फ एक ही शर्त है। वो शर्त क्या है कि जो vaccine आपने पहले लगाई है वही vaccine आप क्या करोगे, सेकंड टाइम लगाओगे, किसी भी तरीके का चेंज वगैरह है वो नहीं होना चाहिए। अच्छा, सेकंड डोज के लिए क्या अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा या ऑटोमेटिक हो जाएगा? ये बहुत अहम सवाल है।
सेकेंड डोज के लिए भी आपको अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। ध्यान से समझ लेना इस बात को। जब भी आपका टाइम पीरियड चार सप्ताह या छह सप्ताह का पूरा हो जाए, उसके बाद आपको क्या करवाना है, सेकंड डोज के लिए वापस रजिस्ट्रेशन जो है वो करवाना होगा। एक बात और हमें यहां पर समझनी पड़ेगी कि कब चार से आठ, आठ सप्ताह का समय हो गया, राजस्थान से बाहर, राज्य से बाहर जाकर भी कर सकते हो। शुल्क क्या रहेगा, वही शुल्क जो आपको पहली डोज में लगा था वही शुल्क क्या रहेगा, इस बार भी आपसे लिया जाएगा। और प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनके लिए राज्य के द्वारा जो तय तय निर्धारित की जाएगी दर, उसी दर से प्राइवेट हॉस्पिटल भी चार्ज करेंगे। लेकिन ये भी हो सकता है, ये आपकी सतर्कता के लिए ज़रूरी है, कोई नई तरह की vaccine आ जाए और उस नई तरह की vaccine के नाम पर आपसे एक्स्ट्रा चार्ज भी लिया जाए, तो आपको खुद के स्तर पर ध्यान रखना है। यहाँ पर एक अहम बात मैं बता दूं आपको, जब आप रजिस्ट्रेशन करवा रहे होंगे उस समय उस vaccination सेंटर पर जो जो vaccine अवेलेबल होगी उसकी रेट आपको सिस्टम पे दिखाई जाएगी। अगर कोई प्राइवेट हॉस्पिटल आपको सिस्टम की तय रेट से ज़्यादा चार्ज लेता हुआ दिखे या आपसे लिया जाता है तो आप बकायदा इसका संबंधित अधिकारी के पास शिकायत भी कर सकते हैं। टीके के प्रकार का हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है और कुछ नहीं है। और अंत में सिर्फ इतनी सी बात है कि अगर रजिस्ट्रेशन करते समय कोई तकनीकी दिक्कत आती है और अगर मान लीजिए आपने vaccine ले ली उसके बाद आपको किसी तरह का कोई समस्या है तो हेल्पलाइन डेस्क भी प्रोवाइड की गई है। नोट कर लीजिए इस बात को, रजिस्ट्रेशन कराते समय किसी तरह की कोई दिक्कत आई है तो 1075 ये हेल्पलाइन नंबर है, यहां पर आप अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। और मान लीजिए vaccine लगाने के बाद आपकी बॉडी में, आपके शरीर में किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट आ जाता है तो उस केस के अंदर ये जो गाइडलाइन है आप यहां पर क्या कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। यहां पर दिल्ली का आपको एक नंबर दे रखा है, साथ साथ में एक और लैंडलाइन है और N V O C two zero one nine ये गवर्नमेंट का एक ईमेल आईडी भी प्रोवाइड कर रखा है, जहां पर आप ईमेल के द्वारा या टेलीफोनिकली साइड इफेक्ट के बारे में सूचना दे सकते हैं। यहां तक कि जिस vaccination सेंटर पर आप vaccine लगाने जाते हैं उसके इंचार्ज के नंबर भी अपने पास जरूर रखना। देखो नई नई vaccine है, शरीर के ऊपर हो सकता है रिएक्शन भी कर सकती है, ऐसे केस में आपके पास तमाम जानकारियां होनी जरूरी है। जहां तक संभव हो बिना किसी तरह की पर्ची कटवाए या बिना एक्नॉलेजमेंट के डायरेक्टली आप vaccine नहीं लगवाइएगा, क्योंकि आपके सामने कुछ हो सकता है ऐसा भी अवसर मिले आपको जो कह रहा है कि आ जाइए कुछ नहीं है vaccine ऐसे ही लगवा देंगे। मत लगवाइएगा vaccine, क्योंकि vaccine अपने आप में हो सकता है अलग असर भी कर सकती है बॉडी टू बॉडी। इसलिए हर चीज के प्रमाण को अपने पास सेव करके रखना ताकि जहां पर जरूरत पड़े आप उसको क्या कर सके हैं, इस्तेमाल कर सकें। तो ये तमाम जानकारी थी। इन संक्षिप्त में इतना ही कहना चाहूंगा, vaccine लगवाएं और अपने जीवन की स्वच्छता और अपने जीवन की सतर्कता को इस्तेमाल करें ताकि हम और हमारा परिवार सुरक्षित रह सकें।